भारती जन्ता पार्टी के लिए संविधान वो है जो RSS के प्रमुख निए उनको देश के संविधान में आस्ता नहीं है वो कहते हैं देश में आरक्षल खतम होना चाहिए दोजार चौबिस का चुनाओ अंतिम चुनाओ है जब पूरे देश में लोगों के मन में इस बात की आसंका उत्पन हो रही है तमाम राजमितिक दलों के नेताओं के और कारकरताओं के मन में ये बात लगातार मजबूत और ब्रिन हो रही है कि दोजार चौबिस का चुनाओ अंतिम चुनाओ है और इसके बाद गलती से अगर मोदी जी की सरकार आ गई तो देश का संविधान बदल देंगे चुनाओ खतम कर देंगे आरप्छल खतम कर देंगे किसानों और युमाओं के अधिकार महिलाओं के अधिकार को छीन नहीं इस बात की आसंका हर दिन मजबूत हो रही है प्रबल हो रही है और इसके एक में अनेक उधारण है क्यों ये धारना मजबूत हो रही है लोगों के मन में आपको याद होगा देश के गिरिय मंत्री ने एक बयान दिया उन्होंने का साथ 50 साल तक बीजेपी राज करेगी 50 साल तक कहां से आई ये बात उनके दिमाग में क्या योजना है उनके मन में चुनाओ कौन जीतेगा कौन हारेगा ये तो जनता तै करती है तो 50 साल तक बीजेपी राज करेगी ये देश के गिरिय मंत्री अमिशा जी बोलते हैं इनके एक RSS के बड़े प्रमुख नेता है मोहन वैदेजी 2017 का उनका बयान है वो कहते हैं देश में आरक्षल खतम होना चाहिए 2015 में RSS के प्रमुख आप सब जानते हैं देश के लोगों के लिए तो सम्विधान बाबा साथ डॉक्टर भीमरा अमबेटकर जी ने जो लिखा वो भारत का सम्विधान है लेकिन भारती जनता पार्टी के लिए सम्विधान वो है जो RSS के प्रमुख लिखते हैं उनका देश के संविधान में आस्था नहीं है क्योंकि देश के संविधान को तो बदलना चाहते हैं तार-तार करना चाहते हैं वो किसके संविधान को मानते हैं वो RSS के प्रमुख मोहन भागवत के संविधान को मानते हैं जो नापपुर का संविधान है वो भाजपाईयों प इतने एहनकार में कहा, खुद बाबा साहब आ जाएं, तो सम्विधान बदल नहीं सकते, यह किस बात का चैलेंज आप दे रहें बाबा साहब को, बाबा साहब ने तो एक बच्चे को जन्म दिया है सम्विधान के रूप में, उसका तत्ल वो क्यूं करेंगे, वो क्यों कोई बदलाव करेंगे, इसका मतलब बदलाव की मंसा आपके और आरेसेस के और संग के मन में और नाकपूर में बैठे हुए लोगों के मन में है, और इसलिए देश का ग्री मंत्री खुले हम कह रहा है, पचास साल तक देश पे राज करूँगा, क्योंकि जब चुन किम जॉंग का राज हो जाएगा, तो क्या दुरूर से चुनाओ कराने की, तो मैं आपको बता रहा था कि मोहन भागवत ने, 2015 में विहार विधान सभा के चुनाओ के पहले, कहा कि देश के अंदर आरक्षर खतम होना चाहिए, आरक्षर की समीच्छा होने चाहिए, क्यों भ हुआ थच्छा है, क्यु तर्ड़ा आरक्षर के पार आरक्या होने, क्यों भाएद शवकर्चाल अजय हो जी, तो है क्यों भाएगा रहाएगा.